हेलो दोस्तों, डिलिवरी का समय नजदीक आने पर प्रिगनेंट महिला को कौन-कौन सी समस्याएं होने लगती है, इस मीडियो के माध्यम से आपको बताऊंगी महिलाएं अक्सर पूछती है, प्रसब पुर्व क्या-क्या लक्षन होते हैं, जिससे वो जान सके कि डिलिवरी जल्द होने वाली है, आज मैं पूरी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से देने वाली हो, जिससे प्रिगनेंट महिला जान सके कि प्रसब में बस कुछ ही दिन य कर सकती हैं कि डिलिवरी होने वाली है, सबसे पहला होता है दोस्तों, सिसु का भार नीचे आ जाना, प्रसब का समय नजदीक आने पर सिसु का भार नीचे की तरफ होने लगता है, ब्रेस्ट और पेट के बीच बहुत हलका महसूस होता है, क्योंकि सिसु नीचे चला जाता ह अगर आपको भी ऐसा लग रहा है तो समझ लीजिए किसी सू जन्म लेने वाला है पेट के निचले हिसे में तेज दर्द हो तो हो सकता है यह लेबर पेन हो आप तुरंत अपने डॉक्टर से मिलें क्योंकि यह प्रसपुर्व होने वाला दर्द हो सकता है कमर के निचले हिसे में बहुत अधीक खिचाब मैसूस होना और दर्द का लगतार बढ़ना यह भी प्रसपुर्वा का संकेत होता है ऐसे में आपको इसे इग्नोर नहीं करना चाहिए तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए मिलना चाहिए दोस्तों जब महिला के डिलिवरी होने वाली होती है तो गर्भासे गरिवा पूरी तरह खुल जाती है अगर आपको कभी ऐसा मैसूस हो कि गर्भासे में बाहर की तरफ फैलाव हो रहा है तो समझ लें प्रसव होने वाला है प्राइबेट पार्ट से पाने निकलना अगर एसा आपके साथ हो रहा है तो प्रसव जल्द होने के ये संकेत होते हैं जब प्राइबेट पार्ट से ज़्यादा पाने निकलने लगे तो जल्द से जल्द डॉक्टर से मिलने चाहिए बार-बार अगर आपको यूरिन आ रही है इसका ये मतलब होता है कि सिसु का भार नीचे आने की वज़ा से मुत्रासे पर दबा पढ़ने लगता है जिसके कारण बार-बार यूरिन आता है अगर आपके साथ ये समस्याय हो रही है तो तुरंत डॉक्टर से मिले क्योंकि हो सकता है आपकी डिलेवरी होने वाली है टाइम हो गया है प्रसब का समय नजदिक आती-आती, पेद का आकार बदलने लगता है क्योंकि शिसू का भार नीचे की तरफ कोने लगता है लिए जब भी आपको ऐसा मैसूस हो तो समझ लें सिसू धीरे-धीरे अपनी पॉजीशन ले रहा है और प्रसब का समय नजदिक आ रहा है मा बनना हर एक महिला के लिए एक खुबसूरत पल होता है दोस्तों एक सुख़द एहसास होता है इस पल को अच्छे से इंज्वाई करने चाहेगी मैं आपके आपके सिसू के लिए कामना करती हूँ सुबकामना आपको देती हूँ आपके डिलिवरी स्वस्त हो अच्छे से हो आपका सिसू स्वस्त पैदा हो पर दोस्तों ध्यान ये रखना है जब भी आपको ऐसे कोई लक्षन दिखे तो ये प्रसप पुर्व लक्षन होते हैं देर नहीं करने चाहेगे डॉक्टर से दुरंत मिलने चाहेगे समय पर हॉस्पिटल पहुँचना बहुत जरूरी होता है ताकि आपकी डिलिवरी सेफ तरीके से खो सके और आप खुस हो जाएं मैं आसा करते हूँ ये वीडियो कापी अच्छी लगी होगी चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें वीडियो को लाइक सेर कर दें आपका बहुत बहुत धन्यवाद ठैंकियो भेरेज़